कमर दर्द यानी कि बैक पेन, क्या कारण है कमर दर्द के और क्या लक्षण होते हैं कमर दर्द के, और न्यूरोथेरेपी उसको कैसे ठीक कर सकती है, तो आइए जानते हैं। नमस्कार, मैं nawal kishore neurotherapist 2005 से न्यूरोथेरेपी की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। कमर दर्द की समस्याओं में हमने लाखों लोगों को ठीक किया है, यानी कि 2005 से जब से मैं ये प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो न्यूरोथेरेपी को हमने ऑनलाइन और ऑफलाइन के माध्यम से ऐसे बहुत सारे पेशेंटों को ठीक किया है जो कमर दर्द से परेशान थे। ऑनलाइन न्यूरोथेरेपी के द्वारा हमने लोगों को घरों में न्यूरोथेरेपी के ट्रीटमेंट भेजकर न्यूरोथेरेपी के द्वारा लोगों को उनके कमर दर्द से निजात दिलाई है। कमर दर्द जिसको बैक पेन बोलते हैं, बैक पेन में जब हम एक्सरे या एमआरआई कराने जाते हैं तो उसमें lumbar lordosis, lumbar spondylitis, lumbar spondylosis, slip disc या डिस्क हर्निएशन या डिस्क का बल्ज हो जाना, ये समस्याएं लिखी होती हैं आमतौर पर। ये जो मैंने टर्म मेडिकल टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल करा, ये केवल आपको इसलिए बताने के लिए करा कि ये कुछ भी लिखा हुआ हो आपकी एमआरआई में, चाहे वो लंबर का पेन लिखा हुआ हो, चाहे वो स्लिप डिस्क का लिखा हुआ हो, चाहे डिस्क बल्ज लिखा हो, हर्निएशन लिखा हो, लंबर लॉर्डोसिस लिखा हो, लिस्थेसिस लिखा हो, या स्पॉन्डोलोसिस लिखा हो, या बम्बू स्पाइन लिखा हो, या एंक्लोजिंग स्पॉन्डोलाइटिस या लॉसिस लिखा हो, ये सब अलग अलग नाम हैं केवल कमर दर्द के। यानी कि अलग अलग सिम्टम्स के आधार पर अलग अलग नाम दे दिए जाते हैं कमर दर्द को, लेकिन ये होता कमर दर्द है। ये कमर दर्द आपको मिडल भी हो सकता है, यानी कि बीच में हो सकता है, अपर बैक में हो सकता है, या आपके जहां आप बेल्ट या नाड़ा बांधते हैं वहां पर हो सकता है। और ये कमर दर्द न केवल यहाँ होता है, इसकी वजह से ये कमर दर्द का सिम्टम्स आपके दोनों पैरों में भी जा सकता है। यानी कि आपको थाई में अगर पेन जा रहा है, आपके घुटनों के पीछे अगर पेन जा रहा है, या आपको पिंडलियों में दर्द जा रहा है, तो ये भी कारण आपके कमर दर्द का है। यानी कि आपकी कमर की वजह से आपके दोनों पैरों में दर्द जा सकता है। या आपने देखा होगा कि केवल एक पैर में शूटिंग पेन होता है, ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा पेन, पैर दर्द करना शुरू कर देता है, और आपको बैठना, चलना, फिरना या लेटना भी दुश्वार हो जाता है। ये सब सिम्टम्स हैं कमर दर्द के। और कई लोगों को लॉन्ग सिटिंग के बाद में कमर दर्द होता है, कई लोगों को काफ़ी देर चलने के बाद में कमर दर्द आता है, कई लोगों को कुछ एक्सरसाइज करने की वजह से कमर दर्द आता है, कई लोगों को वेट लिफ्टिंग के बाद में कमर दर्द आ जाता है। तो ये भी कमर दर्द के ही एक कारण है।
और ऐसे कमर दर्द के कारण से आपके पूरा दिनचर्या खराब हो जाती है, आप अपने डेली रूटीन के काम भी नहीं कर पाते, इवन बैठना, लेटना या आपका खड़ा होना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो कमर दर्द, और हर परिवार में किसी ना किसी एक व्यक्ति को जरूर कमर दर्द है। एक हर व्यक्ति को, यानी कि एक परिवार में एक व्यक्ति को तो कमर दर्द मिल ही जाएगा। ये ऐसा मेडिकल साइंस कहती है कि हर पांचवें व्यक्ति में से एक व्यक्ति को कमर दर्द का की समस्या है। अगर आपने एक्सरे कराया है, एमआरआई कराई है और उसमें ऐसे कोई भी वर्ड लिखे हुए हैं तो आप निश्चित तौर पर न्यूरोथेरेपिस्ट के पास जाइए, क्योंकि ख़ास तौर से आपको मैं बता दूं, मैंने बहुत सारे ऐसे पेशेंट देखे हैं, अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो ऐसे इस कंडीशन में डॉक्टर आपको ऑपरेशन ही बोल देता है और आपको डेट दे देते हैं ऑपरेशन की कि आपको इस डेट में ऑपरेशन करा लेना चाहिए। तो मैं केवल आपसे ये निवेदन करूंगा, अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स हैं या आपकी एमआरआई या एक्सरे में कोई भी ऐसे वर्ड्स लिखे हैं जो मैंने आपको टर्मिनोलॉजी के आधार पर बताए, तो आप सबसे पहले न्यूरोथेरेपिस्ट से संपर्क करिए। आपको किसी भी प्रकार की कमर दर्द की या आपको किसी भी प्रकार की ऐसी कोई भी समस्या कभी नहीं रहेगी और जड़ से ठीक हो जाएगी। आपको किसी भी ऑपरेशन की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको पेन किलर खाने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे बहुत सारे मैंने अपने व्यूज़, यानी कि बहुत सारे ऐसे फीडबैक पेशेंट के मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर डाले हुए हैं, जिनको डॉक्टरों ने ऑपरेशन की डेट दे दी थी, जिनको डॉक्टरों ने कहा था कि आपको तो ऑपरेशन कराना ही पड़ेगा या आपको तो ऑपरेशन से ही ठीक हो सकते हैं। तो ऐसे सभी कंडीशंस में जब डॉक्टरों ने आपको केवल ये बोला हो कि आप ऑपरेशन से ही ठीक हो सकते हैं, तो ऐसी कंडीशंस में केवल न्यूरोथेरेपी ने आपके ऑपरेशन को टाला है। न केवल एक, हजारों की संख्या में ऐसे पेशेंटों को न्यूरोथेरेपी ने ठीक किया है जहां पर वो निराश हो चुके थे। तो न्यूरोथेरेपी बिना किसी दवा के, बिना किसी साइड इफेक्ट के केवल आपकी स्पाइन के अलाइनमेंट को ठीक करने का तरीका है। जब आपकी स्पाइन की स्पाइन की अलाइनमेंट बिगड़ेगी, कारण कुछ भी हो सकते हैं, चाहे आपने वजन उठाया हो, चाहे वो एक्सीडेंटल हो, चाहे आपको झटका लगा हुआ हो, चाहे आपने कोई जर्क लगा हो, या आप कहीं गिर गए हो, किसी भी वजह से या आपके गलत पोस्चर की वजह से, कारण कुछ भी हो सकता है, आपकी स्पाइन की अलाइनमेंट बिगड़ती है और उसके बिगड़ने के कारण से, उस अलाइनमेंट के बिगड़ने के कारण से जैसे जितनी अवस्था में जिस लेवल पर बिगड़ती है उस लेवल पर उस बीमारी का नाम अलग-अलग हो जाता है। अगर आपकी डिस्क खिसकी है तो डिस्क को अलग-अलग नाम से बोल दिया जाता है कि स्लिप डिस्क हो गई है, डिस्क का हर्निएशन हो गया है, डिस्क बल्ज हो गई है। अगर ये मनके खिसकते हैं यानी कि आपके वर्टिब्रा खिसकते हैं तो लॉर्डोसिस हो जाता है, लिस्थेसिस हो जाता है, या आपका मनके एक दूसरे से प्रोलैप्स हो जाते हैं।
तो मैंने आपको बताया कि ये सिम्टम्स कुछ भी हों, कोई भी टर्मिनोलॉजी आपकी एमआरआई या एक्सरे में यूज़ करी गई हो, आप न्यूरोथेरेपी से ठीक हो सकते हैं। कितना भी भयंकर कमर दर्द क्यों ना हो, चाहे आपके दोनों पैरों में दर्द हो, चाहे आप एक कदम ना चल पा रहे हो, न्यूरोथेरेपी आपको ठीक कर सकती है। कैसे ठीक कर सकती है, कहाँ ठीक कर सकती है, इसकी जानकारी के लिए नीचे दिए गए इस नंबर पर कांटेक्ट करें, नीचे दिए गए इस नंबर पर पता करें, अपनी समस्या लिखें, व्हाट्सएप करें और आज ही न्यूरोथेरेपिस्ट से अपना अपॉइंटमेंट बुक करें। न्यूरोथेरेपी लाखों रोगियों के लिए निराशा में आशा की किरण के तौर पर काम कर रही है और देश में ऐसे बहुत सारे पेशेंटों को ठीक करा है जिन्होंने उम्मीद छोड़ दी थी कि वो कभी ठीक हो सकते हैं। तो आइए न्यूरोथेरेपी को अपनाकर अपनी किसी भी समस्या, चाहे खास तौर से बैक पेन, किसी भी कंडीशन में, किसी भी स्टेज पर हो, किसी भी उम्र में हो, आप न्यूरोथेरेपी से ठीक हो सकते हैं। आइए न्यूरोथेरेपी अपनाइए और न्यूरोथेरेपी से अपनी बीमारी का समाधान पाइए। धन्यवाद।